दोस्तों, अगर आप लोग को भी अपने Aadhar card में कोई भी करेक्शन करवाना हो, चाहे वो बायोमेट्रिक हो या फिर नेम, डेट ऑफ बर्थ या फिर father name, address, mobile number, कोई भी करेक्शन करवाना हो तो आप लोग की जानकारी के लिए मैं बता दूं कि uidai ने Aadhar card में चेंजेस रिलेटेड कई सारे नियमों में बदलाव किया है, जिसके बारे में मैं आप लोग को डिटेल में बताने वाला हूं। तो वीडियो आप लोग पूरा एंड तक ज़रूर देखना। अगर आप लोग को फ्यूचर में कोई Aadhar card में कोई भी चेंजेस करवाना हो तो आप लोग को वीडियो पूरा एंड तक ज़रूर देखना है, तभी आप लोग को पूरा समझ में आएगा। तो आइए दोस्तों, बिना समय गवाए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, uidai ने Aadhar card में करेक्शन से रिलेटेड कई सारे नियमों में बड़े बदलाव किए हैं, तो उसमें आप लोग को थोड़ा सा नुकसान भी हो रहा है और कुछ फ़ायदा भी हो रहा है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं नुकसान की। तो दोस्तों, मैं आप लोग को बता दूं कि आधार uidai ने Aadhar card में करेक्शन से रिलेटेड जो फीस लगती थी वो उसको जस्ट डबल कर दिया है। यानी कि पहले जो आपकी फ़ीस लगती थी करेक्शन के लिए वो पचास रुपये लगती थी और अब इसको बढ़ाकर जस्ट डबल कर दिया गया, यानी कि सौ रुपये कर दिया गया। तो अगर आप लोग बायोमेट्रिक कोई चेंजेस करा रहे हो तो उसमें आप लोग को सौ रुपये फ़ीस देनी पड़ेगी, और अगर आप लोग नेम या फिर डेट ऑफ बर्थ या फिर अगर आप लोग एड्रेस वगैरह में, मोबाइल नंबर में कोई चेंजेस करा रहे हो तो उसके लिए आप लोग को पचास रुपये फ़ीस ही रखी गई है। मतलब कि बायोमेट्रिक के लिए सौ रुपये और, और बाकी के लिए पचास रुपये फ़ीस रखी ले रखी गई है। साथ ही अगर आप लोग माइनर हो, यानी कि आपकी एज पाँच साल से लेकर पंद्रह साल के बीच में है, तो अगर आपकी एज पाँच साल से पंद्रह साल के बीच में है तो इसके लिए करेक्शन कराना बिल्कुल फ्री है। मतलब कि माइनर के लिए करेक्शन कराना बिल्कुल फ्री है। दोस्तों, ये तो हो गई नुकसान की बात। अब आपके फ़ायदे की बात थोड़ा से कर लेते हैं। तो uidai ने अपने Twitter हैंडल पे ये अपडेट दिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अगर आप लोग अपने Aadhar card के नेम में कोई करेक्शन करवाना चाहते हो तो वो सिर्फ दो बार ही आपका करेक्शन हो पाएगा। दो बार से ज़्यादा आप अपने नेम में कोई भी करेक्शन नहीं करवा सकते। साथ ही इसके लिए अगर आप लोग नेम में कोई भी करेक्शन करवाना चाहते हो तो उसके लिए आपको वैलिड फ़ोटो आईडी भी चाहिए होगा। इसके साथ ही जेंडर में अगर आप लोग कोई करेक्शन करवाना चाहते हो तो जेंडर के लिए एक बार आप जेंडर में करेक्शन करवा सकते हैं। यानी कि अगर आप लोग का मेल फीमेल जो भी करेक्शन करवाना हो, कभी गलत हो गया हो, तो उसके लिए जो चांसेस रखे गए हैं, परमिशन दी गई है चेंजेस करवाने की, वो एक बार की दी गई है। साथ ही अगर आप लोग डेट ऑफ बर्थ में कोई चेंजेस करवाना चाहते हो, यानी कि आपके Aadhar card में डेट ऑफ बर्थ गलत हो गया है, या फिर अगर आप लोग माइनर हो और आपकी एज अठारह साल से ज़्यादा की हो चुकी है, तो भी उसके लिए एक बार की परमिशन दी गई है। तो डेट ऑफ बर्थ और जेंडर में एक बार की परमिशन दी गई है, साथ ही नेम में आप लोग दो बार की परमिशन दी गई है। और इन तीनों ही करेक्शन के लिए आपको वैलिड फ़ोटो आईडी और जो भी डॉक्यूमेंट लगेंगे उसको साथ में लेकर जाना है। इसके साथ ही अगर आप लोग कोई करेक्शन करवाना चाहते हो तो सबसे पहले आप लोग को अपने अपॉइंटमेंट बुक कर लेनी है। इसके इसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है कैसे ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक करते हैं, तो आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर चैनल पे विजिट कर सकते हो। और इसके साथ ही अगर आप लोग अपने फोटोग्राफ्स, बायोमेट्रिक, जेंडर और मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी में कोई भी चेंजेस कराते हैं तो इसके लिए आप लोग को कोई भी डॉक्यूमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं you don't need a document to update photograph, biometric, gender, mobile number और ईमेल आईडी। तो इन सब चीज़ों में आप लोग को कोई भी डॉक्यूमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके लिए बस आपको अपॉइंटमेंट बुक करना है और आधार सेंटर पे जाकर आपको अपने जो भी करेक्शन करवाना हो वो करेक्शन करवा सकते हो। तो फ्रेंड्स, uidai ने आधार कार्ड में करेक्शन से रिलेटेड जो बड़े बदलाव किए थे, जो नियमों में बदलाव किए थे, उसके बारे में मैंने आप लोग को डिटेल में जानकारी दे दी है। फिर भी अगर आप लोग को कोई, आप लोग के मन में कोई भी सवाल या सुझाव है आधार कार्ड में करेक्शन को लेकर, तो आप लोग निसंकोच हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। हम आपके सारे सवालों का जरूर जवाब देंगे। और अगर आप लोग का वीडियो पसंद आया तो वीडियो को आप लोग लाइक और अपने सभी फ्रेंड्स का शेयर जरूर कर देना। और इसी तरह के हेल्पफुल एंड इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए प्लीज़ हमारे चैनल technobanking को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले नेक्स्ट वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।